नमस्कार दोस्तों, मैं महक अरोड़ा और आप देख रहे हैं haryanaekhabar। आज चौबीस अक्टूबर है और आज हम आपको इस वीडियो में हरियाणा की टॉप टेन हेडलाइंस बताने वाले हैं। इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें और अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। हरियाणा और पंजाब सहित देश भर के रेल यात्रियों के लिए बड़ी राहत की खबर है। अब अरीजवर्ड टिकटिंग सिस्टम यू टी एस से लंबी दूरी की यात्रा के लिए भी ट्रेन टिकट मिल सकेंगे। रेलवे ने इस प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी है। हरियाणा में जल्द ही सरकारी नौकरियों का पिटारा खुलेगा। राज्य में अगले साल मार्च तक पच्चीस हजार सरकारी पदों पर भर्तियां होंगी। इसके साथ ही भर्ती परीक्षाओं में आपत्तिजनक सवालों से बचने के लिए एक्सपर्ट टीम बनेगी। प्रदेश में किसानों को डी ए पी खाद की किल्लत के कारण काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। किसानों को खाद के लिए थानों में लाइन लगानी पड़ रही है। वहीं हरियाणा के सी एम मनोहर लाल का कहना है कि खाद की समस्या पूरे देश में है, जल्द इसका समाधान किया जाएगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि प्रदेश के सभी सरकारी कर्मचारी अब से स्मार्ट वॉच पहनेंगे, जो कि ऑफिस समय के दौरान उनके काम को ट्रैक करेगी और साथ ही अटेंडेंस लगाने का भी काम करेगी। राष्ट्रीय राजधानी से सटे हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित फोर्टिस अस्पताल ने पच्चीस वर्षीय एक शख्स के सीने की सर्जरी कर करीब चौदह किलोग्राम वजन का दुनिया का सबसे बड़ा ट्यूमर निकालने का दावा किया है। इस मामले से पहले अब तक निकाला गया सबसे बड़ा ट्यूमर नौ दशमलव पाँच किलोग्राम का था, जो गुजरात में निकाला गया था। दादरी में अलग अलग घटनाओं में तीन लोगों की जान चली गई, दो की सड़क दुर्घटना में तो एक की कुएं में गिरने से मौत। फतेहाबाद जिले में अस्पताल में भर्ती नौ महीने के बच्चे की मौत होने का मामला सामने आया है, जबकि बच्चे की मौत के बाद परिजनों ने अस्पताल में जमकर बवाल काटा। परिजनों का आरोप है कि इलाज के दौरान लापरवाही के कारण बच्चे की मौत हुई है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने शनिवार को कहा कि सोहना क्षेत्र के विकास के लिए रेल और सड़क नेटवर्क महत्वपूर्ण है। सोहना को रेल सड़क नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। लोगों की लापरवाही पी एम की अपील पर पड़ी भारी। रोहतक में खुलेआम कोविड नियमों का उल्लंघन किया जा रहा है। लोग बिना मास्क के बाजार में पहुंचे। इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग को भी दरकिनार कर दिया गया है। ये सब करवा चौथ के मौके पर हो रहा है। आज के लिए बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए haryanaekhabar के साथ। धन्यवाद।